नमस्कार, अगले कुछ सेकंड के लिए आपको कुछ हैरत करने वाले शॉट देखने को मिलेंगे पहले इन्हें देखिए, फिर मैं बताऊंगा इन्हें कैसे फिल्म आया जाता है देखा अपने, इन सभी शॉट्स में दो चीजे हैं पहला, सुपर हाई स्पीड यानि फ्रेम रेट्स का काफी ज़्यादा होना और दूसरा, मोशन कंट्रोल यूनिट इस तरह के शॉट्स लेने के लिए 300 से 1000 फ्रेम प्रती सेकंड रेट्स से शॉट्स लेने वाले कैमरा और एक्यूरेट मोशन कंट्रोल डिवाइस की ज़रूरत परती है काफी समय इनके प्रेपरिशन में लगते हैं यानि काफी टाइम लग जाते हैं इन्हें सेटिंग करने में ताकि प्रॉपर आई एसो शुटर स्पीड और एपर्चर के साथ साथ फोकसिंग की सटिक सेटिंग हो पाए जहां सोनी एफसेवन, रेट ड्रेगन, एरी एलेक्सा 300 फ्रेम्स रेट तक की शूटिंग करती है वहीं आप जानते हैं सुपर स्पीड वाला जो कैमरा है फैंटम फ्लेक्स 4K वो एक हजार फ्रेम्स तक का 4K का रेजलेशन देता है क्योंकि इतना रेजलेशन मिलने पर आप बहुत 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 भेटर ढंग से स्लो मोशन शूट कर सकता है मोशन कंट्रोल के लिए मोको डाइन जैसे छोटे मोशन कंट्रोल के साथ साथ बोल्ट रोबोटिक मोशन कंट्रोल जो की काफी बड़ा होता है और काफी प्रोफेशनल होता है आज प्रोफेशनल जगत में काफी उज हो रहा है कोई भी शूटिंग काफी तेज स्पीड में कैमरा को मूव करते हुए हाई स्पीड पर करना होता है यानि एक तो कैमरा काफी तेजी धंग से तेजी से मूव कर रहे और उसका स्पीड काफी हाई होता और शूटिंग के बाद जब इसे नॉर्मल स्पीड पर हम देखेंगे तो कुछ इस प्रकार शॉर्ट आपको देखने को मिले हैं जो कम्प्लीट प्रोफिशनल होता है ऐसे शॉर्ट जो आप देख रहे हैं इस समय ये काफी प्रोफिशनल है पर ऐसे शॉर्ट लेने के लिए आपको डिजिटल फिल्मेकिंग का पूर्ण ग्यान होना जरूरी है ऐसे ही वीडियोज को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बिल का बटन अवश्यक लिकते रिए थैंक्यो प्रोफिशनल